नमस्कार शिक्षार्थियों, पिछले वीडियोस में आपने देखा होगा कि जन स्वास्थ्य के रिलेटेड पहला चैप्टर जो शरीर की रचना एवं शरीर की क्रिया, जो ह्यूमन एनाटॉमी और फिजियोलॉजी के बारे में आपने पूरी अच्छी तरह से जानकारी ली होगी। और इसके अलावा आपने कई तरह के क्रियाएँ आपने पढ़े होंगे, जैसे कि पाचन तंत्र, श्वसन तंत्र, प्रजनन तंत्र और कई तरह के। तो आपको लगा होगा कि शरीर कितना कॉम्प्लेक्स है, शरीर के में कितने अंग हैं और हर एक अंग का अलग-अलग कार्य है, सब अपना-अपना कार्य करते रह रहे हैं। तो जब शरीर तभी कार्य करेगा जब वो सुरक्षित होगा। सुरक्षित कैसे होता होगा, इसके लिए भी कोई अलग सिस्टम है या नहीं, ये हम आज जानेंगे। तो हाँ शिक्षार्थियों, कि जैसे एक अपना घर होता है, घर इंडिविजुअल घर अगर हम देखते हैं तो घर में कहीं कमरे होते हैं और मेन डोर होती हैं और कहीं अंदर भी कुछ-कुछ कमरे होते हैं और आंगन एक होता है और बाहर एक कंपाउंड होगा और उसके साथ एक गेट भी रहता है। तो ये सब किस लिए हम करते हैं? ताकि घर के अंदर जो हम रहते हैं हमारा और हमारे साथ जो वस्तुएं हैं उन वस्तुओं की सुरक्षा के लिए हम इस तरह से कमरे, अलग-अलग कमरे रखते हैं और गेट भी रखते हैं और उसको ताला भी डालते हैं। तो इसी तरह से शरीर में भी कई तरह के अंग होते हैं और हर एक अंग इम्पॉर्टेंट अंग होते हैं, जैसे हृदय है और लंग्स हैं, किडनीज हैं, हर एक अंग इम्पॉर्टेंट है, सब अपना-अपना काम करते हैं, तो उसकी सुरक्षा भी इतना ही इम्पॉर्टेंट होती है। तो हर एक अंग के ऊपर एक कवरिंग होती है, जैसे हार्ट होगा तो पेरिकार्डियम है, तो किडनी होगा तो हर एक का एक कवरिंग होती है। लेकिन फिर भी हमारी ये जो जीवन शैली में हम जो आहार लेते हैं उतना स्वच्छ नहीं हो सकता कभी-कभार, और कोई-कोई जीवन शैली में अलग-अलग कार्य करते हैं, किसी का घर में रह के काम करने का, किसी में बाहर जाकर घूमते हुए काम करने का कार्य होता है। तो इस तरह से रहने से कहीं ना कहीं कोई ना कोई बीमारी हमें हो सकता है, कीटाणुओं से अधिकतर इन्फेक्शियस डिजीज़ हो सकते हैं। तो उसको बचाने के लिए भी हमारे शरीर में कुछ ऐसे सिस्टम है जिसको हम कहते हैं प्रतिरक्षा प्रणाली। हमारा शरीर एवं प्रतिरक्षा प्रणाली के बारे में कैसे ये सिस्टम एक प्रोटेक्ट करती हैं अलग सा, हम ये जानेंगे। प्रतिरक्षा प्रणाली एक ऐसी व्यवस्था जो हमारे शरीर की सुरक्षा करती है, रोगों से लड़ने की शक्ति प्रदान करती है, उसे हम प्रतिरक्षा प्रणाली कहते हैं। और इस प्रणाली के अंतर्गत कुछ विशेष कोशिकाएँ हैं, ऊतक हैं, ग्रंथि एवं तरल द्रव्य शामिल होते हैं। तो ये चार लोग अगर रोड पे हम जा रहे हैं, बहुत तेज़ी हवा आई है, एक घंटे तक सभी लोग साथ ही में थे, लेकिन जब काम होने के बाद अपने अपने घर वापस आए हैं तो उन चार में से किसी एक को छींके आना शुरू हुआ और अगले दिन जो है नाक बह रहा है और नाक लाल हुआ। ऐसा क्यों? बल्कि सबके सब चार के चार कल साथ ही थे और एक ही तरह के खाना हमने खाया था और एक ही साथ जो है हम वापस घर लौटे हैं, फिर भी उसमें से चार में से सिर्फ एक ही को बीमारी हुई है। क्यों हुआ है ऐसा? हमें लगता है कि मुझे ही क्यों हुआ है। तो जिनको हुआ है उनका प्रतिरक्षा का जो प्रणाली है वो इम्यून सिस्टम थोड़ा वीक होता है, तो ये बीमारी को लड़ने की जो शक्ति है वो कमज़ोर होती है। तो इसमें क्या-क्या अंग हैं जो इस प्रतिरक्षा प्रणाली में निभाया है वो हम देखेंगे। इससे पहले प्रतिरक्षण का मतलब क्या हम जानेंगे कि रोग उत्पन्न करने वाले जीवाणुओं सहित बाहरी कारकों के विरुद्ध स्वयं को सुरक्षा प्रदान करने की शरीर की अपनी समग्र क्षमता को हम प्रतिरक्षण कहलाते हैं। जैसे कि मैंने बताया है आपको कि सभी मनुष्य का एक ही तरह से प्रतिरक्षण प्रणाली नहीं होती है, किसी का कमज़ोर होता है, किसी का स्ट्रांग होता है। यह भी अपना जीवन में खाए हुआ खाना से ही निर्भर होता है और कुछ-कुछ अपने माता-पिता से आता है। अगर माता और पिता स्ट्रांग है और उनकी प्रतिरक्षा प्रणाली अगर स्ट्रांग है तो उनसे पाया गया शिशु को भी स्ट्रांग होते हैं। तो प्रतिर ये दो प्रकार के हैं, मुख्यतः प्राकृतिक प्रतिरक्षा और उपसर्ज उपार्जित प्रतिरक्षा। प्राकृतिक प्रतिरक्षा को हम नेचुरल इम्यूनिटी कहते हैं, जो जन्म से अपने माता-पिता के द्वारा विरासत से मिलती है। शिशु जब गर्भावस्था में माँ अच्छी आहार खाने से, अच्छा आहार खाने से शिशु को भी उसी तरह के आहार रस से शिशु बनता है और माँ का जो रस से जो शिशु बनता है उसको प्राकृतिक प्रतिरक्षा स्ट्रांग वाली मिलती है। और इसके अलावा एक्वायर्ड इम्यूनिटी, जो उपार्जित प्रतिरक्षा जिसे हम कहते हैं, यह प्रतिरक्षा व्यक्ति के जीवन काल के दौरान विकसित होती है और इसलिए इसे उपार्जित या कृत्रिम प्रतिरक्षा कहते हैं।
अधिकतर हमें ये जानना चाहिए कि जिनका नेचुरल इम्यूनिटी अच्छा हो तो उनमें बीमारियाँ कम होते हैं और जिनका नेचुरल इम्यूनिटी कमज़ोर हो तो उनको छोटी सी छोटी बीमारी भी बहुत गंभीर लगने लगता है और कोई दवाइयाँ लेने से भी इतना जल्दी ठीक नहीं होता है। जैसे कि हेल्दी हम कहते हैं तो हेल्दी में हील और thigh, H E A L T H Y, heal thigh. इसका मतलब है कि बीमारियाँ सबको होते हैं, लेकिन टाइम से अगर वो अपने आप ठीक होता है तो उसे हेल्दी हम कहते हैं और वो नेचुरल इम्यूनिटी जिनका अच्छा हो तो वो अपने आप ही हील होता है बिना कोई दवाइयों से। और जिनका ठीक नहीं है तो उनको दवाइयाँ लेने पर भी बहुत देर से ठीक हो जाता है। और अक्वायर्ड इम्यूनिटी उन्हें कहते हैं जो कृत्रिम प्रतिरक्षा कहते हैं। अभी हमने देखा है कि प्रतिरक्षा दो प्रकार की हैं, प्राकृतिक प्रतिरक्षा और उपार्जित प्रतिरक्षा। प्राकृतिक प्रतिरक्षा के विभिन्न घटक क्या हैं, क्या-क्या ऐसे विभिन्न घटक हैं जो प्राकृतिक प्रतिरक्षा को ठीक रखता है, जैसे कि त्वचा एवं श्लेष्मा झिल्ली, उदर में उपस्थित हाइड्रोक्लोरिक एसिड, रक्त और लसी की संस्थान, लसी का पर्व, प्लीहा यानी स्प्लीन, थाइमस ग्लैंड या थाइमस ग्रंथि और टॉन्सिल्स। ये सारे जितने भी घटक द्रव्य हैं ये ये प्राकृतिक प्रतिरक्षा का प्रणाली में संपन्न करते हैं। और कैसे करते हैं, जैसे त्वचा है, अपने शरीर की पूरी बॉडी का जो कवरिंग होती है वही स्किन है। और अगर हम ये स्किन वाटरप्रूफ होता है, पानी अगर हम अपनी त्वचा के ऊपर डालते हैं तो क्या ये शरीर के अंदर जाता है? नहीं, क्योंकि ये स्किन ऐसा सारे पदार्थों को नहीं शरीर के अंदर जाना देता है। ये परमिएबिलिटी सेलेक्टिव होती है। और स्किन कहीं तरह के स्किन पे डस्ट आती है और कहीं मक्खी, बहुत सारे लोग अपने शरीर के त्वचा पे आते हैं, फिर भी शरीर के अंदर रहने वाले जो मांसपेशियां, हड्डियां, इन सब तक नहीं पहुंचती है। ये स्किन जो है अपने शरीर के एक बॉडी प्रूफ जैसा काम करता है। और इसके नीचे ही एक म्यूकस मेम्ब्रेन रहता है जो हर म्यूकस मेम्ब्रेन के नीचे से फिर सबक्यूटेनियस फैट और मांसपेशियां और हड्डियां और इंटरनल विसरल ऑर्गन्स रहते हैं, वहाँ तक ना पहुंचने के लिए ये म्यूकस मेम्ब्रेन भी एक प्रोटेक्टिव लेयर जैसा बनी रहती है। इसके अलावा उदर में रहने वाले हाइड्रोक्लोरिक एसिड। अब जो भी आहार हम लेते हैं, चाहे वो घर का खाना हो या बाज़ार से हम खरीद के लेते हैं, ज़रूरी नहीं है कि उस खाने के अंदर कोई कीटाणु ना हो। कीटाणु भी रह सकते हैं और जो हमारे आँखों पे नहीं दिखता है। तो उस आहार को अगर हम लें, स्पेशली जो रॉ वेजिटेबल्स या सलाड्स हम लेते हैं, उसको हम ठीक से नहीं वॉश करते हैं तो उसमें कोई ना कोई कीटाणु रह जाती है। और उस आहार हम दिन में जो आहार हम लेते हैं को दिन भर में लेने वाले जो आहार में कोई ना कोई कीटाणु ज़रूर रहते हैं, फिर भी हमें कुछ नहीं होता। ऐसा क्यों? क्योंकि ये जो आहार हम लेते हैं वो आहार जो है अपना स्टमक में, पेट में जाता है और पेट में जाकर पचने से पहले वो हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ मिलती है। जैसे ही ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ आहार मिल जाती है तो उसके अंदर रहने वाले कीटाणु मर जाते हैं। तो ये भी एक तरह से हमें प्रोटेक्ट करता है। इसके अलावा ब्लड, रक्त, रक्त के अंदर कई तरह के सेल्स होते हैं। आरबीसी सेल्स हैं और डब्ल्यूबीसी सेल्स हैं, प्लेटलेट्स हैं, ये सब आप जानते हो। तो ये जो श्वेत रक्तकण है डब्ल्यूबीसी सेल्स, ये मेनली इम्यूनिटी के रिलेटेड काम करते हैं। इसके अंतर्गत कई तरह के सेल्स होते हैं, जैसे कि monocells, monocytes, basophils, specially lymphocytes होते हैं। लिम्फोसाइट जो है यहाँ काम करते हैं और प्लाज्मा प्रोटीन है, प्लाज्मा प्रोटीन भी इम्यूनिटी के लिए सहायता करती है। ग्लोबुलिन्स, एल्बुमिन्स, ये सारे जितने भी प्रोटीन्स हैं ये सब इम्यूनिटी को हेल्प करता है, अपने डिसीज़ ना आने के लिए फाइट करते हैं और अपने शरीर को सुरक्षित रखते हैं। इसके अलावा जो लिम्फेटिक सिस्टम, जैसे सर्कुलेटरी सिस्टम है, पूरी रक्त अपने बॉडी के हर एक कोने कोने तक पहुंचती है, इसी तरह से लिम्फेटिक सिस्टम भी एक ऐसा है जो अपने बॉडी को, शरीर को सुरक्षित रखता है। ये जो लिम्फेटिक सिस्टम में हर जगह जगह पे छोटे छोटे जो बीज की तरह से लिम्फ ग्लैंड्स होते हैं, ये जितने भी ये शरीर के अंदर गए हुए माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, उन माइक्रो ऑर्गेनिज्म से रिलीज़ होने वाली जो टॉक्सिन्स हैं उन सबको ये लिम्फेटिक सिस्टम फाइट करके, उनको मार कर, उनको क्लीन करके शरीर से बाहर को निकालती है। एंड इसके अलावा स्प्लीन स्प्लीन या प्लीहा हम कहते हैं, ये रक्त को छानना और इसको कोशिकाओं का भक्षक करना इसका काम है और ये लिम्फोसाइट्स को निर्माण करता है, कई तरह के लिम्फोसाइट्स और मोनोसाइट्स को भी ये निर्माण करते हैं। जितना ज़्यादा इसकी कार्यशील होगी स्प्लीन की, इतना ज़्यादा वो लिम्फोसाइट्स और मोनोसाइट्स का निर्माण करेगा और ये आगे जाकर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को क्लीन करने में सहायता करेंगे। इसके अलावा प्लीहा के रक्त में विद्यमान एंटीजेंस एंटीजेंस जो होते हैं वो लिम्फोसाइट्स को क्रियाशील बनाकर कोशिकाओं में विकसित होते हैं तथा एंटीबॉडीज़ का निर्माण करते हैं। जैसे ही बॉडी में कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म जाता है या फॉरेन बॉडी, शरीर को ऐसा क्षमता है कि अपना क्या है और बाहर का क्या है ये जानने की शक्ति शरीर में है और स्पेशली उनमें है जो ये इम्यून सिस्टम में जो घटक द्रव्य हैं वो सारे यही काम करते हैं कि शरीर का अपना क्या है और बाहर का क्या है। जैसे ही फॉरेन बॉडी अंदर आ जाती हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म के रूप में, चाहे वो बैक्टीरिया हो, चाहे वो फंगल हो, चाहे वो वायरल हो, कुछ और भी हो, तो उसे हम एंटीजन कहते हैं। जैसे ही एंटीजन अपने बॉडी के अंदर जाती है तो ये सारे एक दूसरे को, इतने जो घटक द्रव्य हैं एक दूसरे को मैसेज देते हैं कि अपने शरीर में कोई बाहर से आया हुआ है, उसको हमें अपने शरीर से बाहर निकालना है। तो सब एक दूसरे को मैसेज देते हैं और लिम्फोसाइट्स, मोनोसाइट्स, ये स्प्लीन, लिम्फेटिक सिस्टम सब अलर्ट हो जाती है। अलर्ट होकर अपना काम करना शुरू कर देते हैं। और ये जितना ज़्यादा लिम्फोसाइट्स बनेंगे, जितना ज़्यादा मोनोसाइट्स बनेंगे, उतना ज़्यादा जल्दी से जल्द वो कीटाणुओं को या माइक्रो ऑर्गेनिज्म को शरीर से बाहर निकालते हैं। अगर इम्यून सिस्टम हमारा कमज़ोर होता है तो ये मैसेज जो है एक दूसरे को नहीं दे पाते हैं और ये कम से कम सीक्रेट होने लगते हैं, एंटीजन के प्रति ये एंटीबॉडीज़ नहीं बन पाते हैं, तो क्या होगा, ये रोग को उत्पन्न करेगा। कीटाणु अपने बॉडी में जाते ही वो अपना संख्या को वृद्धि करते हैं, रिप्लिकेट करने लगते हैं। एक एक से दो, दो से चार, चार से सोलह, इस तरह से बन बनकर हज़ारों में, लाखों में, मिलियंस में बनकर ये अपना शरीर शरीर में पूरी सर्कुलेशन में होकर ज्वर को उत्पन्न करता है। लेकिन उसे उत्पन्न होने से पहले अगर हमारा शरीर में इम्यूनिटी सिस्टम अगर स्ट्रांग होती है तो ये उस रिप्लिकेशन को, ये जो दो से चार, चार से सोलह इस तरह से जो बन रहा है उसको रोक देती है और उससे सीक्रेट होने वाले जो विषाक्त पदार्थ हैं उस पदार्थ को शरीर से बाहर निकाल देती है। तो इसीलिए हमें कुछ अच्छे आहार खाना चाहिए ताकि हमारा इम्यून सिस्टम स्ट्रांग रहना चाहिए। इसके अलावा एक और ग्लैंड है जो थाइमस ग्लैंड। थाइमस ग्लैंड जो है ऊर प्रदेश में होता है, जो दो लंग्स के बीच में होता है और ये अधिकतर बाल्यावस्था में बच्चों में बहुत बड़ा साइज़ में रहता है, ताकि उन बच्चों में शिशु जो है बहुत सुकुमार होते हैं, उनको छोटी से छोटी कोई भी एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म जाए तो तुरंत इनकी इम्यून सिस्टम कम होने के कारण बार-बार बीमार होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो इसीलिए उन बच्चों में ये थाइमस ग्लैंड काफ़ी बड़ा होता है और उनको प्रोटेक्ट करता है एक तरह से। थाइमस ग्लैंड जैसे ही बच्चे होते हैं तो ये बड़ा होगा और ये बच्चे अगर अडल्ट बन जाते हैं, बड़े हो जाते हैं, तो अपने आप ये थाइमस ग्लैंड छोटा हो जाता है, क्योंकि इसकी काम तब कम हो जाता है। जैसे बच्चे होते हैं तो उस समय में इनकी थाइमस ग्लैंड की क्रियाशील बहुत बड़ी होती है। थाइमस ग्लैंड की भी हमें ये फ़िल्टर करता है, कई तरह के माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को ये फ़िल्टर करता है। इसके अलावा टॉन्सिल्स हैं। मुंह के अंदर जीभ के पीछे दो दाएं और बाएं टॉन्सिल्स होते हैं और ये टॉन्सिल्स नॉर्मली होता है तो उसमें कोई लाल नहीं रहता। जैसे ही कोई इन्फेक्शन होती है वो तुरंत जो है लाल और इन्फ्लेम्ड हो जाते हैं और ये भी प्रोटेक्ट करते हैं। ये इसलिए कि जितने भी आहार हम ले रहे हैं, आहार के थ्रू भी हमें कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म जा सकते हैं या सांस जो हम लेते हैं नाक से, वो हवा से भी कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म जा सकते हैं, या घर में कोई ऑलरेडी कोई ट्यूबरकुलर पेशेंट है जो जो वो खांसता है या छींकते हैं तो उनके छींकने से भी वो बैक्टीरिया दूसरों को फैल सकती है। तो इस तरह से जाने के बाद अंदर जो लंग्स में जाने से पहले ही टॉन्सिल्स यहाँ रोक देते हैं। पहले ये फाइट कर देते हैं कि ये रोकते हैं, एक तरह से गेट जैसे काम करते हैं कि ये अगर ना रोके तो नीचे की ओर जाकर ये ट्रैकिया और लंग्स ब्रोंके तक पहुंच सकते हैं तो और बीमार गंभीर हो सकती है। तो टॉन्सिल्स भी यहाँ कीटाणुओं को फिल्टर करती है और रोक देती है। तो हमने देखा कि ये जो घटक द्रव्य जैसे कि थाइमस है और टॉन्सिल्स हैं और रक्त है, स्प्लीन है, ये सारे नेचुरल इम्यूनिटी को बढ़ाते हैं और नेचुरली हमारे इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि अक्वायर्ड अक्वायर्ड इम्यूनिटी यह प्रतिरक्षा व्यक्ति के जीवन काल के दौरान विकसित होती है और इसलिए इसे उपार्जित या कृत्रिम प्रतिरक्षा कहते हैं। ये दो प्रकार से करती है, एक है आरक्षितता के माध्यम से और दूसरा टीकाकरण द्वारा। ये आरक्षितता के माध्यम से ये कैसे करेगा? जैसे कि अपनी पूरी जीवन काल में आ, एक रोग के किसी पिछले संक्रमण या आरक्षितता के कारण उस रोग के प्रति प्रतिरक्षा उत्पन्न हो जाती है। यह प्रतिरक्षण प्राप्त करने की प्राकृतिक विधि है। उदाहरण के लिए यदि एक व्यक्ति को आ, खसरा हो जाता है तो उसे इस रोग से जीवन भर की प्रतिरक्षा प्राप्त हो जाती है। जैसे कि चिकन पॉक्स भी अगर किसी को हो जाता है, जिसमें चिकन पॉक्स यानी ये भी कम्युनिकेबल डिसीज़ है, जो घर में अगर किसी एक को होता है तो तुरंत एक दूसरे को फैल जाता है, स्पेशली बच्चों में ये फैल जाता है। ये ज़िंदगी में अगर एक बार ये चिकन पॉक्स या खसरा हो जाती है तो उसके रिलेटेड ये यूजुअली वायरस से होती है, वायरस के कीटाणु से होती है, मीज़ल्स वायरस खसरा। ये वायरस अपने बॉडी में, शरीर में पहुँचने के बाद बहुत जल्दी से पूरी बॉडी में फैल जाती है और उसके बाद अपना चर्म के ऊपर छोटे-छोटे गमोरिया जैसे दाने हो जाते हैं और उसके बाद पूरी इम्यून सिस्टम को वीक कर देता है और ये वायरस बहुत विषाक्त पदार्थों को ये रिलीज़ कर देता है। तो पहली बार जब होता है तो ये बीमारी बहुत गंभीर होती है और इससे शरीर के जितने भी ये जो प्रतिरक्षा करने वाले घटक द्रव्य ये पहचान लेते हैं तो ये कौन सी वायरस है और किस तरह की विषाक्त पदार्थ को रिलीज़ कर रहा है, तो ये पहचान हो गया है। उसके बाद दोबारा कभी भी इस तरह के मीज़ल्स वायरस अपने शरीर में अगर चला जाता है तो तुरंत ही उस एंटीजन को के रिलेटेड एंटीबॉडी रिलीज़ कर देती है, क्योंकि पहली बार जब खसरा होता है तो कई तरह के अपना शरीर से एंटीबॉडीज़ तैयार करके रखती हैं। दोबारा इसी वायरस जब शरीर में एंटर होता है तो एंटीबॉडीज़ तैयार हुआ एंटीबॉडीज़ और ज़्यादा एंटीबॉडीज़ को बनाता है ताकि दोबारा ये डिसीज़ ना हो। तो ये एक्वायर्ड इम्यूनिटी कहते हैं। लेकिन आज के टाइम में हमें ये देखने को मिलता है कि खसरा ज़िंदगी में एक बार होती है तो दोबारा भी हो रहा है, लेकिन जब दोबारा होता है तो पहले जैसे गंभीरता नहीं दिखाती है, हल्का होता है, दो तीन दिन के लिए होके फिर ठीक हो जाते हैं। तो ये एक्वायर्ड इम्यूनिटी का एक अंश है जो आरक्षितता के माध्यम से होता है। इसके अलावा एक होता है टीकाकरण के द्वारा। टीके निष्क्रिय या कमज़ोर रोगजनक या उनके उत्पाद हैं जो प्रतिजन या बाहरी एजेंट के रूप में कार्य करते हैं। जब शरीर में टीका लगाया जाता है तो वह विशेष रोगजनक के विरुद्ध प्रतिरक्षा प्रणाली को सक्रिय कर देता है। नवजात शिशु को टीबी ना आने के लिए पैदा जन्म होते ही हम बीसीजी जो बैसिलस कैलामेट ग्यूराइन की जो सब इंट्राडर्मल हम देते हैं वैक्सीन, ये टीका हम देते हैं ताकि वो आगे अपनी ज़िंदगी में ट्यूबरकुलर ना हो। तो इसमें जो टीका में होता क्या है, ये, ये जो कीटाणु है उसी को पैसिफाई करके या हल्का उसको कमज़ोर करके हल्की मात्रा में दिया जाता है ताकि ये जो एंटीजन जब बॉडी में रहता है तो उसके प्रति एंटीबॉडीज़ रिलीज़ हो जाए। रिलीज़ होने के बाद बॉडी जान लिया, शरीर जान लेते हैं कि इस तरह के आगे अगर कोई कीटाणु शरीर में आते हैं तो किस तरह से हमें एंटीबॉडीज़ तैयार करना है वो जान लेते हैं। तो राष्ट्रीय टीकाकरण के अनुसार कई तरह के टीकाएँ हमें देखने को मिलता है, जैसे कि जन्म से लेकर पंद्रह साल तक के वर्ष के बच्चों में हमें टीकाकरण देते हैं। कम्युनिटी हेल्थ वर्कर को इस शेड्यूल के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। तो ये टीकाकरण के अंतर्गत क्या-क्या टीकाएँ आते हैं, जैसे मैंने कहा है कि बीसीजी जो टीबी ना होने के लिए देते हैं, और इसके अलावा डिप्थीरिया, पर्टुसिस और टेटनस जिसको हम डीपीटी कहते हैं, ये भी दे, दिया जाता है डेढ़ महीने से, डेढ़ महीने पे, फिर ढाई महीने पे, फिर साढ़े तीन महीने में दिया जाता है। इसके साथ साथ पोलियो वायरस देते हैं, पोलियो वायरस से बचाने के लिए पोलियो ड्रॉप्स पिलाया जाता है, दो दो बूंद जन्म में भी दिया जाता है और हर डीपीटी के साथ साथ दो बूंद दिया जाता है। इसके अलावा हेपेटाइटिस बी भी दिया जाता है, ये इंट्रामस्कुलर देते हैं और ये पॉइंट फाइव एम एल दिया जाता है। ये भी डीपीटी के साथ साथ देते हैं। कुछ राष्ट्रों में ये पेंटावैलेंट वैक्सीन के रूप में पाँच को मिलाकर दिया जाता है। इसके अलावा खसरा को नवा महीना कंप्लीट होने के बाद दसवीं महीना गिरते ही खसरा का इंजेक्शन जो मीज़ल्स वैक्सीन दिए देते हैं, और इसके अलावा M M R measles mumps rubella इसका वैक्सीन भी देते हैं पंद्रह से अठारह महीने के बीच में, और डीटी वैक्सीन फिर टीटी वैक्सीन भी दिया जाता है। ये बेसिक वैक्सीन्स हैं जो।
गवर्नमेंट की तरफ से देते हैं। इसके अलावा भी कई तरह के वैक्सीन्स होते हैं जो ऑप्शनल वैक्सीन हम कहते हैं, जैसे कि रोटा वायरस होती है। वो ये वायरस अगर बच्चों में आक्रमण करने से बहुत सारे दस्त, अतिसार और लूज़ मोशंस और वॉमिटिंग्स होते रहते हैं, जिसके कारण शिशु को डिहाइड्रेशन भी पहुंच सकती है। तो ये सब बचाने के लिए रोटा वायरस देते हैं। इसके अलावा मेनिंजोकोकल वैक्सीन भी दिया जाता है। ये सब टीकाकरण के द्वारा हम अक्वायर्ड इम्यूनिटी को प्राप्त कर लेते हैं। जो टीकाकरण है राष्ट्रीय नेशनल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल के अलावा भी कम्युनिटी हेल्थ वर्कर को अलग सा जो ऑप्शनल टीकाएँ हैं उसकी जानकारी भी लेना बहुत ज़रूरी होता है। और टीटी वैक्सीन जो प्रेग्नेंट लेडी को देते हैं, ताकि प्रेग्नेंट लेडी को देने से वो शिशु तक पहुंच जाते हैं। ये टीटी धनुर्वात के लिए देते हैं। टेटानस वैक्सीन टॉक्साइड है ये टेटानस टेटानी से बचाने के लिए। और नवजात शिशु में ये जब अम्ल नाभिनाल का कर्तन होता है तो उसके बाद तुरंत ये ना फैलने के लिए, इस कीटाणु से टेटानी ना फैलने के लिए टीटी गर्भावस्था में ही स्त्री को दिया जाता है। तो ये हमने देखा है कि प्रतिरक्षा प्रणाली दो तरह के हैं। एक नेचुरल इम्यूनिटी है जो अपना बॉडी ही कुछ घटक शरीर के कुछ घटकों से प्रतिरक्षा करती है। इसके अलावा अक्वायर्ड इम्यूनिटी है जो आरक्षितता के माध्यम से और टीकाकरण के माध्यम से अक्वायर्ड इम्यूनिटी को प्राप्त करता है। तो चाहे कुछ भी हो, अपना इम्यूनिटी अगर ठीक रहना हो तो हमारा जो आहार और विहार ऐसी तरह होना चाहिए कि बहुत ज़्यादा एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर वाली आहार लेनी चाहिए। ताज़ी ताज़ी सब्जियां और ताज़ी फल लेना चाहिए, ना कि जिसमें कोई कैलोरीज ना हो। इस तरह से वाले जो पिज़्ज़ा है या समोसा है जो गंदे तेल से बनी हुई बाहर के कोई चीज़ ना खाएं, ताकि जिससे हमारी प्रतिरक्षा प्रणाली कमज़ोर हो। धन्यवाद।